दोस्तों, serial man ati sundar में radhika के नखरे इतने बढ़ते जा रहे हैं कि सुजाता अब तो परेशान हो चुकी है। दोस्तों, हम देखते हैं कि यह नकली radhika तो एक बीड़ी पीने वाली महिला है। जी हाँ दोस्तों, जब मैंने उसको बीड़ी पीते देखा था, अरे तो मैं तो बिल्कुल शौक रह गया दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, होता क्या है कि यह नकली radhika बंसल हाउस के गार्डन में बैठकर बीड़ी पी रही थी, बीड़ी के कस मार रही थी, लेकिन तभी वहाँ से radhika की माँ अनुराधा पहुँच जाती हैं और वे इस नकली radhika को बीड़ी पीते देखकर चौंक जाती है कि अरे मेरी बेटी यह क्या कर रही है। जब अनुराधा उसको radhika समझकर कहती है कि radhika तुम बीड़ी पी रही हो, तो radhika जो नकली radhika है वह बहाने बनाती है, नहीं मैं बीड़ी नहीं पी रही हूँ, यहाँ पर माली बीड़ी पी रहा था, मैंने तो उससे बीड़ी लेकर बीड़ी फेंक दी है। तब अनुराधा बोलती है कि बीड़ी की बदबू तुम्हारे मुंह से आ रही है। तब नकली radhika उससे बातों में फंसाकर बहला फुसलाकर और घर के अंदर ले जाकर एक कमरे में बंद कर देती है। और दोस्तों, नकली radhika यह नहीं समझ पाती कि यह तो असली radhika की माँ है। देखो दोस्तों, हमारी radhika अभी कितनी मुसीबत में है, हम इसके बारे में आगे बताएंगे, लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप हमारी radhika के लिए इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा दोस्तों। अब जी हाँ दोस्तों, नकली radhika ने अनुराधा को बंसल हाउस के एक कमरे में बंद कर दिया था। अनुराधा अंदर से चिल्लाती है, उसकी आवाज़ सुनकर दादी, कली और घर के लोग आ जाते हैं और जब उसके बाद अनुराधा का गेट खुलता है तो सुजाता आकर कह देती है कि radhika तो मजाक कर रही है, वह आपसे प्रैंक कर रही थी। तब अनुराधा और दादी को बहुत गुस्सा आता है, लेकिन अनुराधा सोचती है कि आखिर मेरी radhika को ऐसा क्या हो गया है। अब अनुराधा भी बहुत सोच में है कि मेरी radhika ऐसी तो बिल्कुल भी नहीं थी जैसी यह लग रही है। अब अनुराधा के मन में भी शक पैदा हो गया है दोस्तों। दोस्तों और हम कुछ देर बाद देखते हैं हमारी radhika बेसुध हाल में और असहाय सी बनकर एक रामपुर गांव के मंदिर के आसपास दिखती है। जी हाँ दोस्तों, हमारी असली radhika हमें तीन चार दिन के बाद दिखी है, वह एक मंदिर में जाकर बैठ जाती है और वह अपने divyam जी को याद कर रही होती है। और यहाँ बंसल हाउस में वह नकली radhika divyam के साथ रह रही है। अब सुजाता को और अधिक मुसीबत आने वाली है क्योंकि यह नकली radhika तो काम वाली radhika और बीड़ी पीने वाली महिला है। अब सुजाता नकली radhika को कैसे कैसे बचाएगी और क्या क्या उसको सिखाने वाली है। लेकिन अब हमारे कली, गोलू और अनुराधा को भी शक होने लगा है। और divyam जब घर से बाहर जा रहा था तो उसे radhika की याद आती है। वह सोच रहा होता है कि मेरी radhika को क्या हो गया है, वह मेरा नाम भूल जाती है, मेरा ख्याल भी नहीं रख रही है। अब divyam के मन में भी सवाल पैदा होने लगे हैं। अब सभी के मन में शक आ रहा है कि radhika को क्या हो गया है। तो क्या दोस्तों, इस नकली radhika का खुलासा कब होगा, कितने समय में होगा, यह हम देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। और कमेंट में I love radhika लिखना ना भूलें।